दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और अब वक्त आ गया है KHABIB UPDATE का। मेरे हिसाब से हर हर दो दिन में ऐसे कुछ न्यूज़ आ जाती है खबीब के बारे में कि हम उस पर एक वीडियो बना सकते हैं। और हालांकि उनकी लास्ट फाइट हुई थी अक्टूबर 24 को, उसके से उस दिन से लेकर आज तक ऐसा एक दिन नहीं गया जहाँ पे ऐसी कोई न्यूज़ आर्टिकल, कोई ऐसा कोई ट्वीट, ऐसी कोई इंस्टाग्राम पोस्ट नहीं आई हो जहाँ पे लगे कि कुछ ना कुछ हो रहा है। पिछले कुछ दिनों में एक जो एक पोस्ट डाली थी खबीब ने कि वो अभी भी ड्रग टेस्टिंग पूल के अंदर हैं, उनका फोर्टी सेवन्थ ड्रग टेस्ट हुआ था 2015 से लेकर अब तक। और जाहिर सी बात है, सवाल यह है कि अगर वो रिटायर हैं तो वो क्यों अभी भी एग्री कर रहे हैं ड्रग ड्रग टेस्टिंग के लिए? क्योंकि नॉर्मली जब कोई कोई प्लेयर कहता है कि वो अब रिटायर है MMA से या UFC से, सबसे पहले वो करता है inform drug test drug testing agency को, उसाडा को, कि अब मुझे आप अपनी लिस्ट से बाहर कर दीजिए, अब मैं ड्रग टेस्टिंग नहीं करूँगा, और क्योंकि उसे ज़रूरत भी नहीं है। डीसी डेनियल कॉर्मियर जो कि खबीब के टीममेट हैं, उन्होंने यही किया था। उनका लास्ट मैच हुआ वर्सेस टीपे और उन्हें इन्फॉर्म किया कि अब मैं ड्रग टेस्टिंग के लिए मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, प्लीज़ मुझे बार बार तंग मत कीजिए। लेकिन ऐसा अब तक नहीं किया है खबीब ने, जो कि एक बड़ा सवाल है। दूसरी बात यह कि खबीब ने एक बताया, एक पोस्ट में बताया था कि वो मिलने वाले हैं Dana white से, और खुद Dana white ने उस पर comment किया था कि यस वो अभी मिलने वाले हैं, सी you soon. अब यहाँ पे डेफिनेटली अगर आप पूछेंगे खबीब से, बोलेंगे कि ये एक बहुत ही कैजुअल मीटिंग है, कुछ ऑफिशियल नहीं है, Dana white से बस ऐसे ही मिल रहे हैं वो। और जाहिर सी बात है Dana white बोलेंगे कि नहीं, वो बस एक कैजुअल मीटिंग है, हम कुछ बात करेंगे। जब तक जब भी Dana white से ये सवाल पूछा गया gaethje versus Khabib match के बाद, क्योंकि ऑलमोस्ट हर वीक एक इवेंट हो रहा है UFC का, हर संडे एक इवेंट होता है, और हर इवेंट के बाद जब आते हैं सामने Dana white तो उनसे ये सवाल पूछा जाता है कि क्या चल रहा है, कोई कोई न्यूज़ कोई अपडेट है, और वो हमेशा ये कहते हैं कि मुझसे खबीब ने नहीं कहा है, लेकिन मेरे हिसाब से वो खेलेंगे, एक और फाइट ज़रूर खेलेंगे। और शायद यही है जो कि अब तक लोगों में जो वो एक एक होप है कि नहीं शायद वापस वो आएंगे। एक और न्यूज़ है जो सबसे नहीं है, वो ये है कि खबीब करने वाले हैं एक PRESS CONFERENCE मॉस्को में, रशिया में, दिसंबर 2 को। और I think ये सबसे सबसे न्यू न्यूज़ है। हालांकि जो वो ये उनकी ये PRESS CONFERENCE है, ये उनकी जो पर्सनल बिजनेस के रिलेटेड है। खबीब एक बिजनेसमैन है, उनके पास बहुत सारे बिजनेसेस हैं, चाहे वो उनकी प्रोटीन लाइन हो, चाहे उनकी वो और और चीज़ें हों। और अब तो शायद उनकी एक वॉच आने वाली है, ईगल वॉच आने वाली है, वो किसी और कंपनी के साथ एक एक कोलैब कर रहे हैं जहाँ पे अब वो दोनों मिलके एक वॉच बनाएंगे। तो वो बहुत ही बिजी मैन है, वो उनका बिजनेस है, वो राइस पर है, वो बहुत सारी चीज़ों में वो एक साथ घुसे हुए हैं डेफिनेटली। और ये जो PRESS CONFERENCE है, फिर भी यहाँ पे एक बार और उनसे ये सवाल पूछा जाएगा कि क्या वो ऑफिशियली रिटायर हैं। और I think ये ये होना ही है कि जब भी कॉन्फ्रेंस होगी अगले हफ्ते तो ये न्यूज़ फिर से आएगी और हम इस पर नज़र बनाए रखेंगे, क्योंकि अब तक Dana white ये कह रहे हैं कि जो चैंपियन है करंट लाइट वेट चैंपियन, वो अभी भी खबीब है। तो डेफिनेटली जब तक वो चैंपियन होंगे, हर बार Dana white से और हर बार खबीब से ये सवाल पूछा जाएगा, आप वापस कब आओगे, क्या आप रिटायर हो, क्या आप रियली नहीं रिटायर हो। और यही है इस इस सारी न्यूज़ का जो जड़, क्योंकि अब तक वो अभी भी चैंपियन है और वो अभी भी ड्रग टेस्टिंग कर रहे हैं, वो अभी भी ड्रग टेस्टिंग पूल के अंदर हैं।
तो देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों ये था हमारा KHABIB UPDATE. I think अब हम हर दो तीन दिन में, तीन दिन में शायद हमें एक, एक बार हमें मिलना चाहिए बताने के लिए कि क्या हो रहा है खबीब के साइड में, क्योंकि जब तक वो चैंपियन रहेंगे तब तक ये सवाल हमेशा रहेगा कि क्या वो वापस आएंगे क्या नहीं आएंगे।